एक दो महीने में तैयारी नहीं होती है, दूसरा लड़का छह महीने से रात में जाग रहा है, नंबर उसका आएगा, भाई साहब आपका क्यों आएगा? भाई संघर्ष। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और आज ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है।
कुछ तो करना पड़ेगा।
आज टॉपिक पे बात होगी जो अभी बच्चे एग्जाम देके आए हैं, चाहे यूपीएसआई का हो जो अभी एग्जाम हुआ है हाल ही में, चाहे एसएससी जीडी का हो, तो इस बारे में हम बात करेंगे। भाई लगभग एक दिन में सौ से ऊपर वीडियो पड़ रही हैं यूट्यूब के ऊपर। किसके लिए? सिर्फ हम डालते हैं यूपीएसआई मेरिट 2021 ऐसा डालते हैं और आपके सर्चिंग में वीडियो आती हैं, लगभग आठ दस बारह पंद्रह वीडियो आप डेली देखते हैं, टाइम वेस्ट करते हैं। तो ये वीडियो उन बच्चों के लिए जो ऐसा टाइम वेस्ट कर रहे हैं। भाई ऐसा टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं करना है, ये टाइम बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। जैसे आप लोग हैं ऐसा ही मैं हूँ, स्थिति मेरी भी ऐसी है, मैंने भी यूपीएसआई का एग्जाम दिया है और यही स्थिति है और लगभग इतनी वीडियो मैं भी देखता हूं, लेकिन फिलहाल मैंने समझा है कि वीडियो देखने से कोई फ़ायदा नहीं है और इसी बात को मैं आपको बताने आया हूं कि वीडियो देखने से ऐसी कि जीडी की वीडियो, जीडी की मेरिट कितने पे जाएगी या एसआई की मेरिट कितने पे जाएगी, रिजल्ट कब आएगा, डीबीपीएसटी में क्या होगा, भाई सारे लोगों को पता है। सिर्फ दिन का कोटा या व्यूवर्स का कोटा पूरा कर रहे हैं ये लोग। तो बात समझनी है, टाइम वेस्ट हो रहा है, टाइम वेस्ट नहीं करना है आपको, ठीक है। थोड़ी सी कहानी मैं बता दूं कि आपका जो मॉरल डाउन हो रहा है कि आप जो एग्जाम दे के आए हैं उसमें थोड़े से नंबर कम रह गए हैं। ये वीडियो वो लोग देखते हैं जिनका आ भी सकता है या नहीं भी आ सकता है। लगभग जो 120 से ऊपर वाले हैं वो वीडियो देखनी बंद कर देते होंगे शायद है, या एक आध वीडियो देख लेते होंगे। और या जिनके 100 से नीचे नंबर हैं, जो इसके बीच में है ना 110, 12, 15, 108, 7, 5, ये सारे लोग वीडियो देखते हैं और यही इन लोगों के व्यूज बढ़ा रहे हैं। भाई हर 10 मिनट पे नई वीडियो आ रही है और केवल और केवल व्यूज के चक्कर में लग रहे हैं। मैं अपनी कहानी बता रहा हूं आपको कि मैंने कैसे कैसे एग्जाम दिए हैं और कौन से एग्जाम में मैं फेल हुआ हूं और फिर मैंने क्या किया है। सबसे पहले मैंने एग्जाम दिया था जो एसएससी को आपको पता हो सीएचएसएल का होता है, जिसमें इंग्लिश आती है, 200 नंबर का एग्जाम था उस टाइम पे, ठीक है। सबसे पहला एग्जाम था सीएचएसएल का और इस जो एग्जाम में मेरे 200 में से 50% भी नंबर नहीं थे। बात आ रही है समझ में, 50% भी नंबर नहीं थे। तो मॉरल तो डाउन कहीं ना कहीं होता ही है, लेकिन बात आती है कि क्या तुम्हारी तैयारी थी? ये भी तो बात है, क्या तुम्हारी तैयारी थी? अगर नहीं थी तो नंबर इतने ही आएंगे ना भाई। तो मेरे इसमें 50% भी मार्क्स नहीं थे, ठीक है। मॉरल डाउन हुआ थोड़ा सा। इसके बाद में जो मेरा एग्जाम था वो था सीआरपीएफ का, तुमने वो देखा हो जो हेड कांस्टेबल की वैकेंसी आती है मिनिस्ट्रियल से, इसमें मेरा एग्जाम क्रॉस हुआ था क्योंकि 50% पे मेरिट लग जाती है इसकी, झूठ नहीं बोल रहा हूं, सच बोल रहा हूं, 50% पे लगभग लग जाती है, ठीक है, क्योंकि इसमें टाइपिंग होती है और स्टेनो वाले में स्टेनो होती है, तो वहां बच्चे फेल होते हैं। तो इसमें मेरी टाइपिंग नहीं हो पाई थी और पेपर कोई भी क्रॉस कर लेता है ज़्यादातर, ठीक है। तो ये एग्जाम दिया था, इसमें टाइपिंग नहीं हुई, इसमें 50% भी क्रॉस नहीं कर पाया, तो मॉरल कहीं ना कहीं डाउन होता ही है। लेकिन बात यह है कि रुकना नहीं है, रुक गए तो क्या फायदा, जैसे अभी टाइम वेस्ट आपका हो रहा है तो क्या फायदा है ऐसे टाइम वेस्ट करने से। मैंने उसके बाद दिया था एमपी पुलिस का पेपर, एमपीपी का, जिसमें मेरे मार्क्स ठीक थे लगभग। जो 2015-16 में एक वैकेंसी आई थी एमपी पुलिस की, उसमें मेरे मैंने उसमें एग्जाम नहीं दिया है, एज नहीं थी मेरी, ठीक है। उसकी मेरिट लगभग हर जो शिफ्ट है उसके हिसाब से गई थी, किसी की अट्ठावन, सत्तावन, साठ, बासठ, इकसठ ऐसे मेरिट गई थी इसकी। उससे जो आगे आने वाली थी, जो 2017-18 में वैकेंसी आई थी इसकी, उसमें दिया था मेरे 73 थे, फिजिकल देने गया था और लास्ट मेरिट 75 पॉइंट कुछ पे चली गई। आपने देखा हो, अगर नहीं देखा है तो सर्च कर लेना, बिल्कुल सच बात है। इसमें 73 मार्क्स थे, रह गया इसमें भी नहीं हो पाया क्लियर, कोई दिक्कत नहीं, आगे आते हैं। लेकिन जहां आपकी अभी स्थिति है ना, वही स्थिति मेरी भी, समझ में आ रही है, कोई चेंजिंग नहीं है आप में और हम में, ठीक है। तो सब एक से होते हैं, जिस उम्र में आप ऐसे हैं उस उम्र में हम भी ऐसे ही थे कि वीडियो देखते थे कितने पे मेरिट जाएगी, फिजिकल में क्या करना होता है, दौड़ कैसे लगाएंगे, ठीक है। लेकिन ये बेकार की बात है सब भाई, सब कुछ अपने हाथ में है कि दौड़ कैसे लगाएंगे, इसके ऊपर वीडियो बन रही है, ये कोई बात है क्या, कोई मतलब कोई तुम्हारा लॉजिक है क्या ये, है ना। इसके बाद मैंने वीडियो का एग्जाम दिया था जिसका अभी री एग्जाम होने की बात चल रही है, इसमें मार्क्स ठीक थे मेरे, लगभग 207-8 के आसपास थे, तो री एग्जाम होने की बात चल रही है, इसमें भी नंबर नहीं आया, ये समझ लो री एग्जाम है, एग्जाम कैंसिल हो गया, तो इसमें मुझे दोबारा चांस मिलेगा अभी, तो शायद आप में से बहुत लोग होंगे जिनको चांस मिलेगा। इसके बाद फिर मैंने यूपीपी का दिया था, जो यूपी पुलिस की वैकेंसी आई थी 2019 बैच में, इसमें मैं फिलहाल हूं, आज तक मैंने बताया नहीं है किसी को यूट्यूब चैनल पे आके, लेकिन मैं बहुत पहले से यूट्यूब चैनल पे हूँ, लगभग 2016-17 में हम लोग आ गए थे यूट्यूब चैनल पे, बहुत सारी वीडियो पड़ी हैं इसी चैनल पे, तो किसी को आज तक नहीं बताया। 2019 में वैकेंसी आई थी उसमें, जिसमें दो एक एग्जाम कैंसिल हो गया था उन्नीस उन्नीस तारीख वाला, उसमें था मैं, ठीक है, समझ में आ गया। इसके बाद फिर मैंने यहीं पे रह के तैयारी करी है और यूपीएसआई का फिलहाल एग्जाम दिया है। भाई 12 घंटे की ड्यूटी होती है, उसके बाद तैयारी करी है, ठीक है। और मेरे इसमें नंबर है 112।
नंबर तो मुझे भी पता है कि कम है, ज़्यादा नहीं है, समझ में आ रही है। मैं तुम्हें सिर्फ बताने आया हूं, ये नहीं बताने आया कि मेरे नंबर इतने हैं तो कम है या ज़्यादा है। ये आप सब लोगों को पता है और मुझे भी पता है, इसलिए मैंने बोला कि जैसी स्थिति आपकी है ऐसी स्थिति मेरी है। तो बात को समझो। और 112 नंबर है, लेकिन बात यह आती है कि नंबर कहीं ना कहीं कम है तो बढ़ सकते थे, लेकिन बात यह थी कि मैं यूपी पुलिस की जॉब करता हूं, 12 घंटे की ड्यूटी होती है। भाई साहब आप लोग फ्री हैं, जो अगर जॉब नहीं करते तो फ्री होंगे, समझ में आ रही है। घर से फ्री हो 24 घंटे, और मेरे 12 घंटे तो वहीं कैंसिल हो गए जिसमें ड्यूटी है, तो 12 घंटे बचे, और आपके 24 घंटे में से पढ़ाई का टाइम काउंट होता है, मेरे 12 घंटे में से काउंट होगा। समझ में आ रही है बात? तो बात यह है कि ऐसे घबराना नहीं है यार। अब ये बताओ कि 112 नंबर है मेरे, या इनमें नहीं हुआ, इनमें नहीं हुआ। अगर मैं तुम्हारी तरह इस तरह से मॉरल डाउन होता तो कहीं ना कहीं ये एग्जाम निकल जाते क्या? और सबसे पहली बात कि तुम में एक सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि तुम लोग जज करने लग जाते हो। भाई साहब किसी को जज नहीं किया जा सकता, नहीं तो आप अपने आप को कर सकते हो, ना ही मुझे, ना ही किसी और को जज कर सकते हो। कर सकते हो क्या? बिल्कुल नहीं कर सकते आप जज। भाई मैंने ये पेपर दिया, 50% भी नंबर नहीं थे, क्या जज कर सकते थे तुम मुझे कि यहां भी नंबर नहीं आएगा मेरा? क्या ये इस पेपर को देने के बाद जज जज कर सकते हो कि यहां पर नंबर नहीं आएंगे इनमें? नहीं ना, आपने पेपर दिया है, एग्जाम दिया है, तो इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि आगे तुमसे एग्जाम निकलेंगे या नहीं। शायद इनसे बड़े एग्जाम निकाल पाओ आप, अगर तैयारी ठीक से होगी। मैं आपको एक घटना बताता हूं, मेरे सगे मामा का लड़का है और यूपी पुलिस है ना ये वाली जिसमें मैं लगाऊं, ये यूपी पुलिस में वो 4 नंबर से रह गया था, 204 पे मेरिट लगी थी दूसरी, समझ में आ गया, पहली दूसरी 16 पे थी, नंबर आ गया था मेरा, और 204 पे दूसरी मेरिट लगी थी जिसमें नंबर नहीं आया था मामा के लड़के का, 4 नंबर से फिर भी रह गया था वो। मैंने उससे कहा कि भाई तैयारी कर ले, ऐसे नंबर नहीं आने वाला तैयारी, क्योंकि जब लग जाते हैं या नंबर आ जाता है तो दूसरे को बताते ही हैं कि भाई ऐसे तैयारी कर ले, ऐसे करी थी मैंने। और मैं तो खैर मैथ मेरा पहले से ठीक था थोड़ा सा, तो मैथ में जो उसके डाउट होते थे वो मेरे पास व्हाट्सएप पे आते थे कि भाई इसको बता दे, इसको बता दे, तो उससे मैं समझाता था कि भाई ऐसे तैयारी नहीं, ऐसे कर, ऐसे नंबर आएगा, क्या कर रहा है तू। तो उस बात पे अब ये पता नहीं कि कौन सी बात उसके दिमाग में बैठ गई या कौन सी बात उसको लग गई। लगभग 1.5-2 साल बाद सीपीओ में अभी जल्दी में 4 महीने की ट्रेनिंग करके आया और मना कर दिया कि जॉब अच्छी नहीं है, मैं नहीं कर रहा। समझ रहे हो, यूपी पुलिस में नहीं लगा था वो लड़का, और सीजीएल और सीपीओ में 4 महीने मेरिट अपनी वो करके आया है ट्रेनिंग।
उसके बाद में जब ट्रेनिंग करके आ गया, बहुत घर में शोर हुआ कि क्यों छोड़ के आ गया, तेरे कहीं ना नंबर आ रहे, सिर्फ पहली तेरी ऐसी जो जॉब लगी है उसे भी तू छोड़ के आ गया। लेकिन उसी बंदे ने सीजीएल में सीबीआई इंस्पेक्टर यानी कि टॉप हंड्रेड में नंबर लेके आया वो अपना सीजीएल में, और यूपी पुलिस क्रॉस नहीं हुआ उससे, गुजरात में पोस्टिंग है आज उसकी। बताओ मैं समझा सकता हूं क्या उसे? अब वो समझाएगा अब हमें। तो ऐसा नहीं है कि यूपी पुलिस का अगर एग्जाम नहीं निकला तो तुम कोई नहीं निकाल सकते, या तुम पे इनमें से कोई एग्जाम नहीं निकला तो नहीं निकाल सकते। भाई जज नहीं कर सकते, तैयारी करो आगे, संघर्ष करने पड़ते हैं। समझ में आ गया? तो टाइम वेस्ट करने से बढ़िया है कि आप लोग तैयारी में लग जाएं। अभी देखो पहला नोटिफिकेशन लगभग आने वाला है, जैसी कि वीडियो डल रही है यूट्यूब पे लेखपाल का, ठीक है। दूसरा जो नोटिफिकेशन आने वाला है यूपी पुलिस का, जो पच्चीस छब्बीस हजार वैकेंसी की अभी नोटिफिकेशन आने वाला है, शायद आए ना आए, मैं कोई गारंटी नहीं ले रहा, ठीक है। ना ही ये बता रहा हूं कि इसकी मेरिट कितने पे जाएगी, भाई कुछ नहीं कह सकते, भगवान का भैया थोड़ी हूं मैं, नहीं कह सकते ना कुछ। सब लोग बारह पंद्रह बीस पे मेरिट बता रहे हैं, लगभग इतने पे जाएगी, सबको पता है, तुम्हें नहीं पता क्या कितने पे जाएगी, बस ये नहीं कह सकते कि इतने पे जाएगी। और जो लोग बता रहे हैं तो वो भगवान के भैया हैं क्या कि इतने पे जाएगी, कुछ नहीं बता सकते। तो नोटिफिकेशन कब आएगा कब नहीं आएगा कुछ नहीं कह सकते। ऐसा हो सकता है कि तुम्हारे चुनाव से पहले शायद ये फॉर्म फिल करा दे, और उसके बाद में तो आपको पता है एग्जाम बाद में ही होगा। तो ऐसा ना हो कि इतना टाइम वेस्ट हो जाए चुनाव वुनाव में और फॉर्म फिल करने में और ऐसी वीडियो देखने में, रिजल्ट का इंतजार करने में कि आगे की तैयारी ना कर पाए आप। एक दो महीने में तैयारी नहीं होती है। दूसरा लड़का छह महीने से रात में जाग रहा है, नंबर उसका आएगा, भाई साहब आपका क्यों आएगा? भाई संघर्ष तो करना पड़ेगा आपको। तो दूसरा लड़के का आएगा जो छह महीने से अपनी आंखें फोड़ रहा है, तुम्हारा आएगा। तुम बढ़िया हो, तुम दो महीने में एक महीने में लिया हो और रात को सो के, दूसरा छह महीने जाग रहा है, रात में भी दिन में भी, उसका नंबर ना आए। तो भाई कहीं ना कहीं तो थोड़ा सा नसीब भी होता है। मेरे पड़ोसी हैं या आपके पड़ोसी हैं, किसी के अगर मान लो कि मेरे 112 हैं या आपके 110 नंबर हैं और दूसरे लड़के के जो आपका पड़ोसी है 105 नंबर हैं, तो भाई साहब ये नहीं बता सकते कि वो कम पढ़ा लिखा है। नेगेटिव मार्किंग नहीं थी आपके में, समझ में आ रही है? नेगेटिव मार्किंग नहीं थी। नेगेटिव मार्किंग होती है तब आए। भाई किसी के अगर 160 में से 150 हैं और आपके 130-35 है तो ये नहीं कह सकते 150 वाला बहुत ऊपर है। ऊपर तो है आपसे, लेकिन जज नहीं कर सकते भाई साहब, नेगेटिव नहीं है। 20 नंबर के तुक्के में उसके 10 सही चले गए और आपके 20 में से 2 ही सही गए, तो अंतर कहीं ना कहीं आ जाता है। तो इस बात से वो मत लगाओ कि मेरे 112 रह गए उसके 118 आ गए। मेरे साथ पढ़ने वाला लड़का बिल्कुल साथ में, और जब प्रैक्टिस सेट निकालते थे एग्जाम से पहले यूपीएसआई के, ये बोलता था कि भाई मनीष तेरे बराबर नंबर आ जाएं।
मेरे लगभग 120-22 नंबर आते थे उसमें और उसके 110-12, कहीं ना कहीं 8-10 नंबर का अंतर रहता था। वो कहता था कि तेरे बराबर आ जाएं बस एग्जाम में, और कुछ नहीं चाहता, बस तेरे बराबर आ जाएं, तेरे 100 आ जाएं तो मेरे भी 100 आ जाएं, और तेरे 110 आ रहे हैं मेरे भी 110, और तेरे 140 आए तो मेरे भी 140। वो ये नहीं कहता था कि तुझसे आगे पहुंच जाऊं, बस ये कहता था कि तुझे पकड़ लूं। और आज उस बंदे के 118 नंबर है और मेरे 112 रह गए, और 10 नंबर का अंतर था। आज वो मुझसे 20 नंबर आ गए, 10 नंबर का तो वो फर्क उसने बराबरी में ला दिया, और 8-10 नंबर यहाँ आ गए, 6-7 नंबर, 118 नंबर है उसके। तो ये नहीं कह सकते कि वो मतलब ज़्यादा पढ़ा लिखा है मुझसे, मेरे 112 रह गए उसके 118 है, कह सकते हो क्या? नहीं भाई साहब, नेगेटिव नहीं थी, तुक्के में सही चले गए बंदे के, नहीं लगा हमारा तुक्का। तो कहीं ना कहीं 40-50 नंबर जो क्वेश्चन है उन पे तुक्का भी लगा है। जिसके 120 ठीक है, क्या 120 उसके दिमाग से ही ठीक है? आप ये तो सोचो थोड़ा सा। जिसके 110 ठीक है, क्या दिमाग से है क्या उसके? नहीं ना। जिसके 140 ठीक है, कहीं ना कहीं 120 की तैयारी होगी, 20 तुक्के के होंगे। तो वही आप सोचो कि मेरे 110 की तैयारी थी और मेरे तुक्के लगे ही नहीं, मेरी 100 नंबर की तैयारी थी, मेरे 2-4 तुक्के सही गए हैं बस, और दूसरे लड़के के 20 सही चले गए। तो अंतर होता है, और इस बात को समझो। तो ये नसीब की भी बात होती है और आपका भी नसीब कभी ना कभी जागेगा, लेकिन बात यह है कि वो तभी काम आता है नसीब और किस्मत जब मेहनत होती है। 90% मेहनत, 95% मेहनत, तो 10-5% ही रहती है बस किस्मत, ठीक है। तो किसी को जज मत करो, अपने आप को भी मत करो, और ध्यान दो सिर्फ पढ़ाई पे। समझ में आ गई बात? और सारी बात यह है कि मैंने अभी जो तैयारी करी थी यूपीएसआई की, उसमें पॉलिटी एक तो हो गई, और मैथ आप जानते ही हैं कि पहले से ठीक था और अभी काफ़ी हद तक ठीक और हो गया है, ठीक है। और एक हिंदी, ये तीनों सब्जेक्ट ऐसी पकड़ में है कि अगर मैं किसी के साथ या आपके साथ अपना जितना भी एक्सपीरियंस है मैं उसे शेयर करना चाहूँ तो कर सकता हूँ। मतलब आपको थोड़ा बहुत ज्ञान दे सकता हूँ कि आप इस तरह से पढ़ें और ऐसे पढ़ें, ठीक है। लगभग मेरी पॉलिटी के 300 350 पेज के नोट्स हैं। ये यूपीएसआई तो क्या, यूपीपीसीएस जो है उसका प्री तक क्रॉस कर चुके होंगे आप। बात आ रही है समझ में? तो देखेंगे जब भी अगर मुझे मौका मिलेगा तो वीडियो या जो भी है आपके लाइव या जैसे भी होगा, मैथ का जो भी तुम्हारा वो बनेगा उसका बाद में देखेंगे। फिलहाल आप तैयारी स्टार्ट करें, टाइम वेस्ट ना करें। मैं जब भी आऊँगा या तो आपके चैनल पे या आपके ऐप पे जो भी है Competition Guru पे, तो आपको बता दिया जाएगा पहले ही कि क्या है, ठीक है। फिलहाल आप तैयारी कीजिएगा, टाइम वेस्ट ना कीजिएगा। और एक मेरा अभी Teligram चैनल बना है, उस पर आपको डेली, समझ रहे हैं, डेली आपको शाम को लगभग 9-10 बजे के करीब आपको 2-3 पेज तो पॉलिटी के, और उसके बाद में और जो थोड़ा सा काम है मैं आपको एज ए वर्क दिया करूंगा, समझ में आ गई? तो एज ए वर्क दिया दिया करेंगे आपको, तो उसमें ये समझ में आ जाएगी कि किस तरीके से पढ़ना है। तो सारे लोग उस चैनल पे जाएं और उसको डाउनलोड करें, Teligram को भी, ठीक है। तो बस यही कहना है कि टाइम वेस्ट ना करें। बात बाकी एक और चैनल है, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा इसकी वीडियो में, उस पर मैं डेली लाइव आके तुम्हें ये बताऊंगा कि आपको करना क्या है और पढ़ना कैसे है। उसका नाम है स्टडी विद मनीष। तो आपको मेरे साथ अगर तैयारी करनी है तो आप उन सारे उस चैनल से जुड़ जाओ और लगभग 9-10 बजे डेली लाइव आके उस पर 2-4-5 मिनट सिर्फ आपसे ये बातें करनी है कि पढ़ाई कहाँ तक हो गई और कितनी हो गई और अभी आप क्या कर रहे हैं। मुझे ज़्यादा लोग नहीं चाहिए, केवल पढ़ने वाले चाहिए जो अपने एज ए फ्रेंड हैं, जो फ्रेंड समझते हैं। तो सिर्फ ये शेयर करूंगा कि मैं किस तरीके से पढ़ रहा हूं, और जो भी मैं शेयर करूंगा वो Teligram पे आपको लिंक वो भेज दिया करूंगा, जो भी आपकी पीडीएफ वगैरह है, और सिर्फ मेरे नोट्स भेजूंगा, कोई फालतू की चीज नहीं होगी, ठीक है। और हिसाब से भेजूंगा कि जितना आप एक दिन में कवर कर लें, लेकिन हिसाब ये रहेगा कि डेली आपको सुनाना है और डेली आपको पढ़ना है, कोई गलती नहीं होनी चाहिए। और आगे का जो एग्जाम है भाई साहब, संघर्ष करना पड़ेगा, सब लोग संघर्ष करते हैं। जिनके नंबर आए ना, ये जो कह रहे हैं कि घोटाला घोटाला, भाई साहब मेहनत करते 130 लेके आते, जब देखते तुम क्या घोटाला करते हो। ये घोटाले होते रहते हैं, सब में होते हैं थोड़े बहुत। आपको मेहनत करनी है। 110 पे 105 पे 100 नंबर लाके तुम ये मेहनत समझ रहे हो क्या? 130 लेके आते तब देखते तुम री एग्जाम की बात करते हो या क्या करते हो, नहीं करते ना तब। तो ऐसे ही है, मेहनत करो, री एग्जाम से या उससे कुछ नहीं होता, सिर्फ मेहनत करो, आपके सवा सौ नंबर आएंगे तो आप फिर से खुश हो जाओगे, ठीक है। आगे बहुत सारी वैकेंसी आने वाली है, तो उसके बारे में सोचो। ऐसे भाई दिन का कोटा पूरा हो रहा है इनका, वीवर्स जो तुम लोग दे रहे हो, तो इस बात से दूर रहो। बात बाकी और कोई बात नहीं है, जो भी बात है मैं बता दिया करूंगा। और जो यूट्यूब चैनल का नाम बताया है अभी डिस्क्रिप्शन में लिंक है उस।